नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Knowledge Vaani यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम IPL 2020 जिसका समापन हाल ही में हुआ है, इसके तेरहवां सीजन जो है हाल ही में खेला गया है, तो इससे संबंधित 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर कौन से हो सकते हैं उनको आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं MCQ की फॉर्म में। क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेंगे ताकि आपका जो है दोनों तरह से बेनिफिट हो। इसमें आप अपना टेस्ट कीजिएगा और देखिएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो और जानते हैं सभी इंपॉर्टेंट 30 IPL से जुड़े 2020 से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपके लिए कि 2020 में IPL का कौन सा संस्करण जो है खेला गया है, यानी कि which IPL season is played in 2020। तो अपना आंसर आप हमें विद इन 3 सेकंड दे सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि तेरहवां संस्करण। तो सीजन थर्टीन यानी कि तेरहवां संस्करण IPL 2020 में IPL का खेला गया है। और बता दें कि यह जो आयोजन है यह 19 सितंबर 2020 से 10 नवंबर 2020 तक खेला गया है और संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यूएई में यह खेला गया है। तो थर्टीन जो सीजन है यानी तेरहवां संस्करण जो है IPL 2020 में खेला गया। अगला है IPL 2020 में कुल कितनी टीम्स ने हिस्सा लिया, यानी कि how many teams were participate in IPL 2020। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि 8 टीम ने। तो 8 टीम्स ने पार्टिसिपेट किया है IPL 2020 में, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 में कुल कितने मैच खेले गए, यानी कि how many matches were played in IPL 2020। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि 60 मैच। तो 60 मैचेस जो हैं टोटल प्ले किए गए हैं, खेले गए हैं IPL 2020 में। अगला है IPL 2020 का सीजन किस टीम ने जीता है, यानी कि which team has won the IPL 2020 season. तो IPL 2020 किस टीम ने जीता है ये बताना है। तो दोस्तों IPL 2020 का जो फाइनल है वो मुंबई इंडियंस ने जीता है, तो ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, मुंबई इंडियंस। और बता दें कि मुंबई इंडियंस, इंडियंस का ये पांचवा टाइटल है और इन्होंने दिल्ली कैपिटल्स टीम को हराकर यह जो खिताब है, पांचवा जो खिताब है, यह जीता है। इससे पहले जो IPL हुआ था उसको भी मुंबई इंडियंस ने ही जीता था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि IPL 2020 का फाइनल मैच किस किस टीम के बीच में हुआ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। IPL 2020 final match was played between which two teams. तो जल्दी से अपना आंसर आप हमें 3 सेकंड में दीजिए।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि एमआई यानी कि मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में जो IPL 2020 का फाइनल मैच था वह खेला गया था। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 में विजेता टीम को कितनी पुरस्कार राशि दी जाएगी या दी गई है, यानी कि in IPL 2020 what is the prize money for winner team. तो दोस्तों प्राइज मनी दी गई है 10 करोड़ रुपए जो विनर टीम रही है, तो ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। तो यानी कि मुंबई इंडियंस को 10 करोड़ रुपए और जो उप विजेता रही हैं यानी कि रनर, रनर अप रहे हैं वो रही है दिल्ली कैपिटल्स, इसको 6.25 करोड़ रुपए दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि IPL में किस टीम के द्वारा सबसे अधिक बार IPL का टूर्नामेंट जीता गया है, यानी कि which IPL team has won the IPL tournament maximum number of times. तो maximum number of time IPL tournament किसने जीता है ये बताना है इस क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी मुंबई इंडियंस। तो मुंबई इंडियंस ने सबसे अधिक बार जीता है और 5 टाइटल्स इन्होंने जीत लिए हैं, तो 5 बार इन्होंने जीता है, जबकि चेन्नई सुपर किंग्स ने 3 बार जो है IPL के खिताब जीते हैं। तो सर्वाधिक IPL का टूर्नामेंट जीतने वाली जो टीम है वो मुंबई इंडियंस है और 5 बार। अगला है IPL 2020 में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है, यानी कि who is the leading run scorer, यानी कि मोस्ट रन्स इन IPL 2020 किसने बनाए हैं ये बताना है। तो दोस्तों जो मोस्ट रन यानी सबसे अधिक रन जो किस खिलाड़ी ने बनाए हैं वो है ऑप्शन ए के एल राहुल, यानी कि कन्नूर लोकेश राहुल, जो कि किंग इलेवन पंजाब की तरफ से खेलते हैं और इन्होंने IPL 2020 में सबसे अधिक रन बनाए हैं, तो इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। और इन्होंने IPL 2020 में 670 रन जो टोटल रन है इन्होंने बनाए हैं। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 में ऑरेंज कैप किस खिलाड़ी को दी गई, यानी कि which player got orange cap in IPL 2020 season. तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी के एल राहुल, यानी कि जो लोकेश राहुल हैं जो कि किंग इलेवन पंजाब की तरफ से खेलते हैं, इन्होंने सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, 670 रन बनाए थे। और आपको पता होगा कि जो ऑरेंज कैप है वो सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी को ही दी जाती है। तो ऑरेंज कैप जो है फॉर मोस्ट रन के लिए दी जाती है और ये मिली है के एल राहुल को, जो कि किंग इलेवन पंजाब की तरफ से खेलते हैं और इन्होंने सबसे ज़्यादा यानी कि 670 रन बनाए हैं IPL 2020 में। अगला है IPL 2020 के टूर्नामेंट का आयोजन कहां पर किया गया, यानी कि where was the tournament of IPL 2020 held. तो इसका आंसर हम आपको शुरू में ही बता चुके हैं, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यूएई, यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में IPL 2020 का टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 की नीलामी में सबसे महंगा खिलाड़ी कौन था, यानी कि who was the most expensive player of IPL 2020 auction.
तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी पैट कमिंस। तो पैट कमिंस जो हैं सबसे महंगे खिलाड़ी रहे हैं IPL 2020 में, जो कोलकाता नाइट राइडर की तरफ से खरीदे गए हैं। दोस्तों जो पैट कमिंस है इनकी नीलामी कोलकाता नाइट राइडर की टीम में की गई और इनकी नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी रहे रहे हैं और इनकी जो नीलामी है वो 15 करोड़ 50 लाख रुपए में हुई है IPL 2020 में। तो IPL 2020 के सबसे महंगे खिलाड़ी जो रहे हैं वो पैट कमिंस रहे हैं कोलकाता नाइट राइडर के। अगला है कि IPL 2020 के टूर्नामेंट में मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी किसे चुना गया है, यानी कि who was the winner of most valuable player of the year in IPL 2020। तो दोस्तों मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुने गए हैं ऑप्शन डी जोफ्रा आर्चर को, जो कि राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेलते हैं। इन, इन्होंने जो है 113 रन बनाए हैं IPL 2020 में और 20 विकेट लिए हैं। He is also the player of the series in IPL 2020, यानी कि ये player of the series in IPL 2020 में प्लेयर ऑफ द सीरीज भी ये चुने गए हैं और मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का खिताब भी जो है जोफ्रा आर्चर को मिला है, जो कि राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेला है जिन्होंने IPL 2020। ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 के टूर्नामेंट में game changer of the season किसे चुना गया है, यानी कि who was the winner of game changer of the season in IPL 2020। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि के एल राहुल, जो कि किंग इलेवन पंजाब की तरफ से खेलते हैं। तो के एल राहुल को game changer of the season IPL 2020 में चुना गया। नेक्स्ट है IPL 2020 के टूर्नामेंट में super striker of the season किसे चुना गया है, यानी कि who was the winner of super striker of the season in IPL 2020। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी केरॉन पोलार्ड। तो केरॉन जो पोलार्ड हैं जो कि मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलते हैं, इनको जो है super striker of the season IPL 2020 में चुना गया है। और बता दें इनका जो बेस्ट स्ट्राइक रेट रहा है वो 191.42 रहा है। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 के टूर्नामेंट में जो पहला मैच था दोस्तों वो कहां पर खेला गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार से क्वेश्चन आ जाता है, यानी कि where was the first match played in IPL 2020 tournament. तो करेक्ट आंसर होगा option A Zayed cricket stadium, जो कि अबू धाबी में है। तो जायद क्रिकेट स्टेडियम अबू धाबी में IPL 2020 के टूर्नामेंट का पहला मैच खेला गया था। नेक्स्ट है IPL के 11 खिलाड़ियों में कितने अधिकतम विदेशी खिलाड़ी हो सकते हैं, यानी कि how many maximum foreign players can be in 11 players of IPL. तो दोस्तों 11 खिलाड़ी जो IPL के होते हैं उसमें अधिकतम जो है 4 विदेशी खिलाड़ी हो सकते हैं। तो ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का correct answer. And a team can play a maximum 4 overseas player या foreign players in their playing 11, यानी कि जो चार जो खिलाड़ी हैं, सॉरी जो 11 खिलाड़ी हैं उनमें 4 जो है ओवरसीज प्लेयर हो सकते हैं, यानी कि फॉरेन प्लेयर्स जो है खिलाया जा सकता है उनको एक मैच में। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 में सबसे अधिक विकेट किस खिलाड़ी के द्वारा लिए गए हैं, यानी who was the leading wicket taker, यानी कि मोस्ट विकेट्स इन IPL 2020।
तो लीडिंग विकेट टेकर यानी कि मोस्ट विकेट जो है सबसे अधिक जो विकेट लिए हैं वो लिए हैं ऑप्शन सी कैगिसो रबाडा। तो कैगिसो रबाडा जो कि दिल्ली कैपिटल की तरफ से खेला है जिन्होंने मैच 30 विकेट इन्होंने लिए हैं टोटल, जो कि सबसे अधिक है IPL 2020 में। तो कैगिसो रबाडा जो हैं दिल्ली कैपिटल के हैं और इन्होंने सबसे अधिक विकेट जो है IPL 2020 में लिए हैं और 30 विकेट इन्होंने लिए हैं। अगला क्वेश्चन है IPL 2020 में पर्पल कैप किस खिलाड़ी को दी गई, यानी which player got purple cap in IPL 2020 season. तो दोस्तों पर्पल जो कैप मिली है वो मिली है कैगिसो रबाडा जो कि दिल्ली कैपिटल की तरफ से खेल खेलते हैं। तो ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, क्योंकि जो पर्पल कैप है वो सबसे अधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी को दी जाती है, for most wickets wicket taking player को दी जाती है। तो इसलिए पर्पल कैप जो है कैगिसो रबाडा को मिली है जिन्होंने सबसे अधिक विकेट लिए हैं और इन्होंने 30 विकेट लिए हैं। और किस टीम से खेलते हैं, दिल्ली कैपिटल से, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है IPL 2020 के टूर्नामेंट में उभरते खिलाड़ी का खिताब किसे दिया गया है, यानी कि who has got the emerging player of the season in IPL 2020। तो दोस्तों उभरते खिलाड़ी का खिताब जो मिला है वो मिला है ऑप्शन सी देवदत्त पडिक्कल को। तो देवदत्त पडिक्कल को जो है उभरते खिलाड़ी का खिताब यानी कि emerging player of the season in IPL 2020 में चुना गया। इनको जो है 10 लाख प्राइज जो है दिया गया है और इन्होंने 473 रन बनाए हैं 15 मैच में। और बता दें जो देवीदत्त देवदत्त पडिक्कल हैं ये रॉयल चैलेंजर बेंगलोर यानी कि आरसीबी की टीम की तरफ से इन्होंने IPL 2020 खेला है। अगला है IPL 2020 में सर्वाधिक छक्के किस खिलाड़ी के द्वारा बनाए गए, यानी कि who scored maximum number of sixes in IPL 2020। तो सबसे अधिक छक्के यानी सर्वाधिक छक्के यानी कि मोस्ट नंबर ऑफ सिक्सेस जो IPL 2020 में लगाए हैं वे लगाए हैं ईशान किशन ने। तो ईशान किशन ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, जो कि मुंबई इंडियंस की तरफ से खेले हैं। 30 सिक्सेस इन्होंने यानी कि 30 छक्के इन्होंने लगाए हैं जो कि IPL 2020 में सर्वाधिक है। तो मुंबई इंडियंस के ईशान किश, ईशान ईशान किशन को जो है सर्वाधिक छक्के जो है इन्होंने लगाए हैं। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि IPL 2020 के सीजन में सर्वाधिक चौके यानी कि मैक्सिमम नंबर ऑफ फोर्स किस खिलाड़ी के द्वारा बनाए गए हैं, यानी who scored maximum number of fours in IPL 2020। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी शिखर धवन। तो शिखर धवन जो कि दिल्ली कैपिटल के खिलाड़ी हैं, 67 यानी कि सड़सठ चौके जो है इन्होंने लगाए हैं जो कि सर्वाधिक चौके हैं IPL 2020 के सीजन में। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी शिखर धवन। अगला है IPL 2020 का प्रथम मैच किस किस टीम के बीच में हुआ, यानी कि IPL 2020 first match was played between which two teams. Very important question, exam में कई बार आज इस प्रकार के क्वेश्चन आ जाते हैं। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स। तो मुंबई इंडियन और चेन्नई सुपर किंग के आ, मैच के साथ जो है IPL 2020 शुरू हुआ था और 19 सितंबर 2020 को ये पहला मैच खेला गया था। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए मुंबई इंडियन और चेन्नई सुपर किंग्स। अगला क्वेश्चन है IPL 2020 का प्रथम मैच यानी कि फर्स्ट मैच जो था किसने टीम ने जीता था, यानी which team won the first match of IPL 2020।
तो जिन्होंने ipl देखा है वो इसका, इसका आंसर इजीली दे देंगे। तो करेक्ट आंसर होगा option A Chennai Super King, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग ने पहला मैच जीत लिया था और मुंबई इंडियंस को हराया था। अगला क्वेश्चन है ipl 2019 यानी जो 2019 में ipl खेला गया था, जो कि 12वां संस्करण था, इसका टूर्नामेंट किस टीम ने जीता था, यानी which team has won the ipl 2019 यानी सीजन ट्वेल्थ टूर्नामेंट। तो आपको पता ही है कि पिछली बार मुंबई इंडियंस ने जीता था, ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। और 2020 में भी मुंबई इंडियंस ने जीता है, तो पांचवा टाइटल हो गया है। नेक्स्ट है ipl 2020 के टूर्नामेंट में फाइनल मैच कहां पर खेला गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो लास्ट का मैच था, फाइनल मैच जो था वो ipl 2020 का, वो कहां पर खेला गया, यानी किस क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया, ये बताना है। तो करेक्ट आंसर होगा option B Dubai international cricket stadium. तो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम जो कि दुबई में है, वहां पर जो है फाइनल ipl 2020 का फाइनल मैच खेला गया और यह फाइनल मैच 10 नवंबर 2020 को खेला गया। अगला क्वेश्चन है ipl 2020 के टूर्नामेंट में power player of the season किसे दिया गया है, यानी who has got the power player of the season in ipl 2020। तो करेक्ट आंसर होगा ट्रेंट बोल्ट, जो कि मुंबई इंडियंस की तरफ से खेल, खेला है इन्होंने ipl 2020। तो मुंबई इंडियंस के ट्रेंट बोल्ट को जो है power player of the season जो है चुना गया है ipl 2020 में। अगला क्वेश्चन है क्रिकेट के ipl टूर्नामेंट यानी कि फॉर्मेट 2020 ओवर्स का जो है इसकी शुरुआत किस वर्ष से प्रारंभ हुई, यानी in which year ipl cricket tournament 2020 over format started. तो ipl का जो 2020 ओवर का जो फॉर्मेट है ये स्टार्ट हुआ था 2008 में। ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर 2008। अगला है किस टीम ने ipl का पहला संस्करण 2008 में जीता था, यानी which team has won the first ipl season in 2008। तो 2008 में जो पहला संस्करण खेला गया था वो जीता था राजस्थान रॉयल्स ने। ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर राजस्थान रॉयल्स। अगला है ipl 2020 के टाइटल स्पॉन्सर कौन रहे हैं, यानी who is the title sponsor of ipl 2020, very important question. तो इस बार के टाइटल स्पॉन्सर रहे हैं ड्रीम 11, तो ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। बता दें ड्रीम 11 ने 222 करोड़ रुपए में ipl 2020 के सीजन के लिए स्पॉन्सरशिप राइट्स जो थे खरीदे हैं। बता दें कि यह बोली जो थी Vivo के सालाना 440 करोड़ रुपए से 218 करोड़ रुपए कम है, जो कि कोविड नाइन्टीन के कारण हुआ है। अगला है वर्तमान 2020 में ipl के चेयरमैन कौन है, यानी who is the current chairman of ipl in 2020। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए ब्रजेश पटेल। तो ब्रजेश पटेल जो है ipl के वर्तमान में चेयरमैन हैं। तो दोस्तों ये थे ipl 2020 यानी कि सीजन जो इनका 13 था उससे संबंधित 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। इसमें हमने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपकी कोई सुझाव या राय है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।
दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और इस वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं और उनको भी आगे शेयर करने के लिए बोल सकते हैं। और दोस्तों, इसी प्रकार के वीडियोस को आगे भी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल Knowledge Vaani को सब्सक्राइब कर लें और साथ-साथ नोटिफिकेशन बेल दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर प्रेस कीजिएगा, तभी आपको हमारे सभी वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाएंगे। अब हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thanks for watching and take care.